यह तो by default होने ही है, तो इसके बेस पे आपके जिते भी जो अगर आप कोई भी competition के exam भी देखोगे, तो बहुत ही basic question पूछे जाते हैं, आपको लगाना सही आना चाहिए, ZXLR कैसे लगाना है, जो practice सही आएगा, ठीक, यह दो homework है, और एक sheet मैंने 88 number दी थी, किते लोगों ने try क 88, खोलो, ठीक, देखो, 88 number sheet last time distribute की थी RMS वाली, फाइल ही में लगा लिया कर वो फाइल में लाया कर वो फाइल में जल्दी मिलती है, घर में लगा रहे हो ना फाइल, 88 88 यह वाली है यह देख, यह वाली है चल़फ आप भर था दएख ले यहीं से देख लेजाते हमें दखेंगे देखो, इस टाइप जपरोबलॉम के कंपपटिशन में आती है सारे objective questions आई हुए questions है RMS और mean पे ध्यान से देखो कैसे करने attempt सबसे पहले SHM याद करो SHM के अंदर periodic motions के अंदर हमने एक short cut किया था कि अगर आपके पास कोई भी equation कैसी गिवन हो 5 sin omega t तो 5 को क्या बोलते हैं amplitude उसी तरिके से इस chapter में अगर question given हो i is 5 sin omega t तो i का मतलब maximum current that is i0 तो i0 हो जाएगा और अगर वो यह पूच ले इस equation को देखते हो यह i0 निकाल लो तो i0 आगया वो यह पूच ले i rms निकाल लो i rms का formula i0 by root 2 आंसर आगया clear है अगर मानलो SHM के अंदर याद करो एक result आता था कि 3 sin omega t 4 cos omega t sin भी है, cos भी है और y की maximum value निकालनी है तो अगर याद हो SHM जिन्हों ने किया हुए पहली sheet के ओपर यही numerical है कि इसका amplitude निकालने का shortcut बताया था sin का coefficient का square और cos के coefficient का square का under root जो की क्या हैगा 5 उसी तरीके से same pattern अगर आपको EMF गिवन हो sin और cos में इसका coefficient E1 इसका E2 यह कुछ करने के जोड़त नहीं maximum EMF बोलो क्या होगी under root of E1 square plus E2 square, यह EMF maximum आगी E0 आगया, RMS value क्या होगी, E0 by root 2 इसको root 2 से क्या कर देना है divide, तो इस type की problem आपके competition में आती है just one liner, कि आपने इसको check करने और E-RMS निकालने फिर दूसरे type की problem जैसे यह for non-medical है medical में नहीं आएगा, कि I is equal to या आएगा तो बहुत छोटा करके आएगा इतनी बड़ी integration है, छोटा करके आ सकती है जैसे I की value time के साथ change हो रही है question है find I, RMS तो I, RMS का यह formula लिखा आए की जगा यह function put कर दिया, और इसको क्या कर दिया integrate, यह medical में इतना लंबा नहीं आ सकता क्योंकि बहुत बड़ी integration है पर non-medical वालों को integration आती है वो इसे solve करेंगे medical के लोगों के जादर जादर बहुत छोटा आएगा sine, कुछ भी sine to omega t कुछ भी देदेगा, method will remain same. उसी तरीके से उसी तरीके से यह question last time हमने कर लिया था, यह question आया हुआ question है, मेरे खाल से NEET में या में मुझे पता नहीं यह देखो, यह pattern ऐसे change होता जा रहा है, यह current एक cycle, दूसरा cycle, तीसरा cycle ऐसे infinite cycle चलते जा रहे है आपको बताना है कि average current क्या होगा, average current होता है, बाद ध्यानेदर average current होता है total charge by total time एक cycle ले ले ले, एक cycle ले ले ले, total charge क्या होगा, इसके अंडर area current or time का जो area होता है वो charge होता है, इसका area कैसे निकलेगा, area of rectangle plus area of triangle, divided by total time क्या है, T, तो यहाँ से total charge by total time answer can be calculated, तो लॉजिक समझ में आ रहे है, कोई भी अजीब तरीके का graph दे देगा, और पैटर्न रिपीट करता जाएगा, एक cycle ले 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 है, उस cycle का charge upon total time विल गिव average current, ठीक, जो लास्ट क्वेश्चन है for non-medical only, medical को करने की जूरती है इसमें, non-medical वालों को कुछ भी line की question पे question देगा, जैसे यह current है, repeat होता रहा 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 था pattern, dotted नहीं, यह dark वाला, कहेगा इसमें V rms निकालो, तो non-medical के लोग क्या करेंगे, इस line की equation निकालेंगे by applying y is equal to mx plus c, y-axis में V है, x-axis में time है, intercept minus V0 है, slope निकलाएगी, 2V0 by T, tan theta से, slope आगई, V आगया, फिर non-medical के student, फिर वही formula लगाएंगे V rms, जो last time किया था, हमने, V की यह value put करेंगे, और फिर 0 से T, integrate करेंगे, और यह non-medical वाले ही कर सकते है, intigations, और मेरे ख्यासी हां तक answer आजाएगा, मैं intigation नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि अब तो आपकी intigation स्टार्ट होई चुकी है, अब तो आप करेंगे लोगा, और medical में ही आएगा यह, clear है, तो homework हर कोई करके आएगा, test pending है आपका test,